एक बार की बात है, छोटे से गांव में चिमू नाम की एक रहने वाली थी। चिमू को फूलों से बहुत प्यार था। उसके घर के सामने एक छोटा सा बगीचा था, लेकिन वह सूखा और उजाड़ था। चिमू को यह बगीचा बहुत दुखी करता था। एक दिन चिमू को बगीचे में एक घायल तितली मिली। चिमू ने तितली को प्यार से उठाया और उसकी चोट को साफ किया। धीरे धीरे तितली ठीक हो गई। चिमू उसे बहुत प्यार करती थी, इसलिए उसने तितली का नाम चंचल रखा। चंचल ठीक होने के बाद हर रोज चिमू के साथ बगीचे में खेलने आती। चिमू ने सोचा कि क्यों न इस बगीचे को रंगीन बनाया जाए, ताकि चंचल और उसकी सहेलियां यहाँ खुश होकर रह सकें। सुबह होते ही चिमू ने मिट्टी खोदी और उसमें अपने बचाए हुए पैसों से बीज बोए। उसने उनकी हर रोज देखभाल की, पानी दिया और निराई की। धीरे धीरे बीज छोटे छोटे पौधों में बदल गए। कुछ दिनों बाद बगीचे में रंग बिरंगे फूल खिलने लगे। लाल, गुलाबी, पीले फूलों से बगीचा महक उठा। चंचल और उसकी बहुत सी सहेलियां आकर फूलों पर नाचने लगी। चिमू खुशी से झूम उठी। अब उसका बगीचा सूखा न था, बल्कि खूबसूरत तितली बगीचा बन गया था। हर दिन चिमू बगीचे में फूलों के बीच खेलती और चंचल के साथ बातें करती। उसने सीखा कि प्यार और देखभाल से कुछ भी खूबसूरत बनाया जा सकता है। सीख यह कहानी हमें यह सीख देती है कि थोड़े से प्रयास और प्यार से हम अपने आसपास की दुनिया को बदल सकते हैं। पर्यावरण की देखभाल करना और पौधे लगाना हमारे लिए बहुत जरूरी है।